Hello friend, welcome back to crazy math study. मैं हूं OP YADAV, आप देख रहे हैं Crazy MECH STUDY। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला फ्रेंड, क्योंकि हम लोग Classification of boiler देखने वाले हैं on the basis of Fluid circulation। इसके साथ ही साथ याद करने का ट्रिक भी बताऊंगा फ्रेंड, तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा, एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था कि a moving mandrel is used in, तो इसका राइट आंसर ट्यूब ड्राइंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, the sand is used for making core is, तो इसका राइट आंसर ऑयल सैंड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, the drawing down is a process of dot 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 the cross section, decreasing हो जाएगा। ठीक है, तो ये सब क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा वीवीआई है फ्रेंड। ठीक है, और BOILER क्लासिफिकेशन को भी अच्छे से देखिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये लोग हैं बिल्कुल राइट आंसर दिए हैं, तो आप भी इनके तरह राइट आंसर दे सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि फायर ट्यूब BOILER क्या होता है, उसके बारे में सबसे पहले हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो चलिए देखते हैं, fire tube boiler, flue gases flow inside the tube and water flow around the tube is known as fire tube boiler। कैसे फ्रेंड? तो एक क्या है, ट्यूब है, इसके अंदर में अगर हमारा फायर हो, ठीक है, अंदर में क्या हो, फायर हो, और बाहर में हमारा वाटर हो, ठीक है, तो उस केस में कौन सा होगा, ट्यूब के अंदर जो है वही ट्यूब BOILER हो जाएगा। समझ लीजिए, ट्यूब का अंदर जो है वही ट्यूब BOILER, मतलब ट्यूब के अंदर फायर है तो फायर ट्यूब BOILER, ट्यूब के अंदर वाटर है तो वाटर ट्यूब BOILER। सिंपल है फ्रेंड, बिल्कुल सिंपल। ठीक है, तो नेक्स्ट एक और पॉइंट क्या होता है कि fire tube boiler is generally a low pressure boiler। देखिए यहाँ ये क्या है, एक ट्यूब है, ठीक है, और ट्यूब के अंदर फायर फ्लो कर रहा है, मतलब फ्लू गैसेस फ्लो कर रहा है, और इसके चारों तरफ पानी है, तो पानी जाहिर सी बात है कि ज़्यादा अमाउंट में रहेगा और फ्लू गैसेस लिमिटेड अमाउंट में रहेगा, मतलब थोड़ी सी अमाउंट में, एक पाइप में कितना सा फ्लूइड हटेगा, ठीक है, फ्लू गैसेस हटेगा, तो उतना ही रखेंगे। और जैसे ही इसके अंदर में रखते हैं तो बाहर का जो पानी रहता है रखा हुआ वो हीट होता है, तो हीट होता है, स्टीम भी बनता है, लेकिन स्टीम का प्रेशर उतना ज़्यादा नहीं बन पाता है। तो अच्छे से याद रखिएगा। चलते हैं आगे और देखते हैं कि ट्रिक क्या है याद करने का। तो आपको ट्रिक याद करने की ज़रूरत ज़्यादा नहीं है। जैसे ही आप एग्ज़ाम में पास आउट करते हैं अपने स्कूल से, तो आपको क्या मिलता है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट। क्या मिलता है, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट। तो वही ट्रिक है फ्रेंड, एस एल सी का स्क्वायर इनटू भी स्क्वायर का मतलब क्या है फ्रेंड कि एस है वो भी दो बार है, एल है वो भी दो बार है, सी है वो भी दो बार है। तो सबका मतलब क्या है फ्रेंड, पहला एस का मतलब है सिंपल वर्टिकल BOILER, दूसरा का स्कॉच मेरिन BOILER, तीसरा का जो एल है उसका मतलब लंकाशायर BOILER, और जो एक और एल है उसका मतलब लोकोमोटिव BOILER. तो याद रखिएगा। और उसके बाद जो हमारा अगला सी है उसका नाम है कोकरन BOILER, एक और सी है कॉर्निश BOILER, और लास्ट में जो वी बचा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेलकन BOILER. तो अच्छे से याद रखिए, ये सब बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो अच्छे से याद रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इतना ज़रूर से ज़रूर याद रखिए। आगे देखते हैं हम लोग कि फायर ट्यूब BOILER क्या होता है, ठीक है। ये इसलिए करवा रहा हूँ फ्रेंड क्योंकि क्लासिफिकेशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसके साथ ही साथ कौन सा BOILER कौन है उससे पूछे जाते हैं, ठीक है। और दो चार क्वेश्चन बाद में भी रखा हुआ है, मतलब टोटल तीन तीन छः क्वेश्चन आगे रखा हुआ है, वो भी क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो बिल्कुल वीडियो को अंत तक देखिएगा और एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ठीक है। वाटर ट्यूब BOILER, मैंने पहले ही आपको सारा कुछ बता दिया है कि वाटर अगर ट्यूब के अंदर फ्लो करे और हमारा उसके बाहर में चारों तरफ फायर हो, मतलब फ्लू गैसेस हो, तो वैसे को हम लोग क्या बोलते हैं, वाटर ट्यूब BOILER बोलते हैं, ठीक है। और water tube boiler is generally high pressure boiler. Water tube boiler generally क्या होता है, हाई प्रेशर BOILER. मतलब देखिए फ्रेंड, यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए, ये ट्यूब है, ट्यूब के अंदर क्या है, वाटर है, और इसके बाहर में चारों तरफ से फ्लू गैसेस है, मतलब फ्लू गैसेस अनलिमिटेड अमाउंट में है, मतलब जितना चाहे जितना फ्यूल हम लोग बाहर बर्न कर पाएँ उतना अमाउंट में बाहर में हमारा क्या है, फ्लू गैसेस हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं। और जो पानी है ट्यूब के अंदर वो लिमिटेड अमाउंट में रहता है, ठीक है। पानी कैसा रहता है, लिमिटेड अमाउंट में रहता है फ्रेंड। तो ज़्यादा बाहर में क्या है, अनलिमिटेड गैस है, फ्लू गैसेस, और जो हमारा वाटर गर्म करना है वो थोड़े से है, तो जल्दी बॉयल कर जा फ्रेंड, और वो भी वेरी हाई प्रेशर पे। तो बिल्कुल याद रखिएगा कि जो हमारा वाटर ट्यूब BOILER होता है वो हाई प्रेशर BOILER होता है। तो आगे बढ़ते हैं। वाटर ट्यूब BOILER को याद करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है friend, except all fire tube boiler is water tube boiler. जो हमारा जितना भी फायर ट्यूब BOILER होता है, ठीक है, उसके बाद जितना भी बच गया वो सारा का सारा हमारा वाटर ट्यूब BOILER होता है, ठीक है। इसमें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, याद रखिएगा कि Babcock's and Wilcox, Stirling boiler, Lamont boiler, Bunsen boiler, aero boiler या फिर लोफलर BOILER, ये सब क्या होता है, हमारा वाटर ट्यूब BOILER होता है। और बेंसन BOILER में एक और चीज़ याद रखिए फ्रेंड कि बेंसन BOILER में BOILER ड्रम होता ही नहीं है, तो बिल्कुल याद रखिएगा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बेंसन BOILER हमारा सुपर क्रिटिकल BOILER के अंतर्गत आता है, मतलब इसमें जो भी पानी हम लोग डालते हैं डायरेक्ट वो वेपर बन के निकल जाता है। इसमें कोई सेपरेशन, कोई BOILER ड्रम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हम लोग question based on boiler. Boiler से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। दो तीन क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ और दो तीन क्वेश्चन आपको क्वेश्चन ऑफ द डे के लिए होमवर्क में मिलेगा, तो भी आप कीजिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Which of the following boiler is high pressure boiler? Bunsen boiler, Yarrow boiler या फिर लोफलर BOILER या फिर ऑल ऑफ दिस। तो आपका समय शुरू होता है अब, बिल्कुल सोचिए इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल मैंने अच्छे से बताया है, तो इसका right answer option number D all of these हो जाएगा, ठीक है। जितने भी हमारे पास BOILER होते हैं, अगर वाटर ट्यूब BOILER है तो सारा का सारा हमारा क्या रहेगा, तो हमारा हाई प्रेशर BOILER रहेगा। तो तीनों का तीनों हमारा वाटर ट्यूब BOILER है, तो ये जनरली बहुत ही ज़्यादा हाई प्रेशर BOILER होता है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, number of boiler drum in Bunsen boiler is 1, 2, 3 या फिर नो ड्रम। तो आपका समय शुरू होता है अब, बिल्कुल सोचिएगा, तो बिल्कुल मैंने करवा दिया तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका right answer option number D no drum. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। Babcock's and Wilcox boiler are dot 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 boiler. इसका राइट आंसर क्या होगा, आपका ऑप्शन है water tube boiler, fire tube boiler की बोथ ए एंड बी या फिर नन ऑफ दिस। तो आपका समय शुरू होता है अब, बिल्कुल सोचिए इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। इसका right answer option number A water tube boiler हो जाएगा। ये भी मतलब वेरी हाई प्रेशर BOILER के अंतर्गत आता है। तो बिल्कुल याद रखिएगा, जितने भी वाटर ट्यूब BOILER हैं हमारे हाई प्रेशर BOILER होते हैं और जितने भी फायर ट्यूब BOILER होते हैं लो प्रेशर BOILER होते हैं। तो अच्छे से याद रखिएगा। जनरली आपको क्वेश्चन पूछ देगा, आपको कुछ नहीं समझ में आएगा, तो डायरेक्ट आप ये याद करिएगा कि कौन सा हमारा वाटर ट्यूब BOILER है, कौन सा हमारा फायर ट्यूब BOILER है। और जहाँ भी आपको वाटर ट्यूब मिलेगा तो हमारा हाई प्रेशर BOILER हो जाएगा, उसी को आप टिक करके आगे बढ़ जाइएगा, आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं question of the day. To increase the efficiency of boiler dot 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 is use, boiler mountings, boiler accessories की बोथ ए एंड बी या फिर none of these. Next question क्या है, function of dot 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 is to for safe operation, boiler mountings, boiler accessories की बोथ ए एंड बी या फिर none of these. Next question, boiler plate is bevelled at an angle of 30 degree, 45 degree, 60 degree या फिर 80 डिग्री। तो ये सब क्वेश्चन का आंसर आप फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिखने की कोशिश कीजिए।